ओके तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे photoshop में Double ColorExposure क्रिएट करते हैं। double exposure तो आपको पता ही है, double exposure क्या है। दो फोटो मिलके एक क्रिएटिव फोटो बनता है, उसे double exposure कहते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा Double ColorExposure, मतलब एक फ़ोटो में दो कलर हम लोग यूज़ करेंगे। हो सकते वो रेड और ग्रीन, हो सकते रेड और ब्लू, हो सकते हैं ग्रीन और ब्लू। एक्चुअली एक फ़ोटो तीनों कलर से बनता है, R G B, red green blue. लेकिन हम लोग इस फोटो में जो हम लोग Double ColorExposure क्रिएट करेंगे उसमें जस्ट टू कलर यूज़ करेंगे, दो कलर यूज़ करेंगे। ओके, तो ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे क्रिएट करना है। तो मेरा नाम सौतम और आप देख रहे हैं soutamfc। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए मेरे पास ये इमेज है, हाँ ओके। तो मेरे पास और एक भी इमेज है। आ, हम लोग दो इमेज यूज़ करके भी कर सकते, नहीं तो सिंपली एक इमेज यूज़ करके कर सकते। तो कैसे करेंगे जस्ट देखिए, अभी मैं आपको दिखाता हूँ दो फोटो यूज़ करके कैसे क्रिएट करते हैं। ओके, अभी जस्ट इसको प्लेस करेंगे इसका ऊपर, ओके, और इसको भी प्लेस करेंगे इसका ऊपर। ओके, तो दो इमेज देखिए आ गया। अभी जस्ट ऐसे करके छोड़ देंगे, ठीक है। अभी कुछ भी नहीं, सेम प्रोसेस, इसका ऊपर डबल क्लिक करेंगे, किसी भी एक को रेड चूज़ करेंगे, मान लीजिए इसको, ओके, और इसका ऊपर डबल क्लिक करेंगे, इसको ब्लू चूज़ करेंगे, ओके, ये देखिए, ठीक है। इसको थोड़ा सा और प्लेस कर सकते हैं ऐसे करके, ओके, मान लीजिए ऐसे करके आप प्लेस कर सकते हैं। जो एक्स्ट्रा है एक्स्ट्रा को आप डिलीट कर सकते हैं। कैसे डिलीट करेंगे देखिए, इसका ऊपर मास्क क्रिएट करेंगे और जस्ट ग्रेडियंट टूल चूज़ करेंगे और ऐसे करके रिमूव कर देंगे। ओके, तो देखिए, और ब्लू का अगर थोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं तो इंक्रीज कर सकते जस्ट इसका ब्राइटनेस को। तो इसका ऊपर क्लिक करेंगे, लेवल्स चूज़ करेंगे, ओके, और इसको इंक्रीज करेंगे। ओके, तो ऐसे करके आप क्रिएट कर सकते हैं। अभी आपको अगर कलर का एडजस्ट करना है, ब्लू कलर, रेड कलर, कोई भी कलर को एडजस्ट करना है, आप आपके पास बहुत सारे पॉसिबिलिटीज़ है। आप इधर से कर्व चूज़ करके कर सकते हैं, कलर बैलेंस से कर सकते, ह्यूज सैचुरेशन से कर सकते, ठीक है। तो अभी बाकी जो एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा को आप क्रॉप कर सकते हैं ऐसे करके, ओके, और जस्ट एंटर कर देंगे, ओके, और सबको मर्ज कर देंगे, ओके, फ्लैटन इमेज कर सकते हैं, ओके।
तो ये देखिए हमारा इमेज फाइनली बन चुका है। तो यही था आज का छोटा सा tutorial, बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है। तो आई होप कि ये tutorial आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं जब इस तरह का एडिटिंग रिलेटेड और फोटोग्राफी रिलेटेड वीडियो लाऊंगा पहले ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप देख सकते हैं। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।